ये मैंने आधा किलो मटन को अच्छी तरह से धो लिया है। अब एक हेवी बॉटम का बर्तन लेंगे और इसमें चार बड़े चम्मच तेल गरम करेंगे। तेल गरम हो जाए तो एक छोटा चम्मच शाह ज़ीरा, एक स्टार फूल, दो छोटे टुकड़े दालचीनी के, पाँच हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, छः से सात लौंग, दस से बारह काली मिर्च और एक तेज़पत्ता डालेंगे। ज़ीरा तड़क जाए तो दो कटी हुई बड़ी प्याज डालेंगे जो लगभग 300 ग्राम है। प्याज को गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। प्याज का रंग गोल्डन हो गया है और जब प्याज लाल होना स्टार्ट होती है, इस स्टेज तक प्याज को फ्राई करना है। अब इसमें मटन के पीसेस डालकर दो से तीन मिनट फ्राई करेंगे या जब तक मटन के सभी पीसेस का कलर चेंज होकर सफ़ेद नहीं हो जाता। मटन फ्राई हो गया है। अब इसमें तीन हरी मिर्चें, दो छोटा चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट और कुछ सूखे मसाले डालेंगे, जिसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच तीखी लाल मिर्च और एक छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, दो छोटा चम्मच धनिया पाउडर और टेस्ट के हिसाब से नमक। ये मैंने थोड़ा सा जावित्री और जायफल लिया है, इसे भी कूटकर मटन में ऐड कर देंगे। अब सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब इसे ढककर लो फ्लेम पर 45 मिनट पकाएंगे और मटन कैसा है इस पर डिपेंड करता है कि मटन गलने में कितना वक्त लगेगा, लेकिन भगोने में 40 से 45 मिनट लग जाते हैं। जल्दी बनाना है तो कुकर में दो से तीन सीटी में गल जाता है। अभी मैंने इसमें पानी नहीं डाला है क्योंकि पकते वक्त मटन का पानी भी निकलेगा। 15-20 मिनट बाद चेक करेंगे, अगर पानी खुश्क हो जाएगा तो ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड करेंगे। 20 मिनट हो गए हैं और इसका पूरा पानी सूख गया है। अब इसमें एक गिलास पानी डालकर हाई फ्लेम पर बॉयल आने देंगे। इसके बाद फ्लेम को लो करके 20 से 25 मिनट और पकाएंगे। बीच में से एक बार ज़रूर चेक कर ले कि पानी पूरा ना सूखे, नहीं तो मसाला जलने लगेगा।
20 मिनट और हो गए हैं और ये मटन 80 परसेंट तक गल गया है। अब इसमें आधा कप दही मिलाकर अच्छी तरह से भूनेंगे। दही डालने के बाद इसे तुरंत एक से दो मिनट चलाएं।
दही को मैंने मसाले में अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है और यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के आलूओं को दो दो टुकड़ों में कट कर लिया है। आलूओं को सालन में मिक्स करके ढककर लो फ्लेम पर 15 मिनट और पकाएंगे। इसमें पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें दही का पानी है। 15 मिनट हो गए हैं, पानी पूरा सूख चुका है और मसाला अच्छी तरह से भुन गया है और आलू भी अच्छे से गल गए हैं। अब मटन को चेक करेंगे। चेक करने के पहले हाथ में थोड़ा पानी लगा लें और ये मटन भी अच्छी तरह से गल गया है। अब इसमें एक कप पानी डालेंगे या फिर ग्रेवी की कंसिस्टेंसी आप जितना रखना चाहते हैं उस हिसाब से पानी ऐड करें। तो ग्रेवी को मैंने इतना पतला रखा है और बाद में ये ग्रेवी और थिक होती है। अब ऊपर से क्वार्टर टी स्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करके मिक्स करेंगे और बॉईल आने देंगे। बॉईल अच्छे से आ गया है। अब गैस का फ्लेम बंद करके ऊपर से खूब सारा कटा हुआ हरा धनिया मिलाएंगे। तो यह गर्मा गर्म बिल्कुल आसान तरीके से कम सामान में दावतों वाला मटन कोरमा बनकर तैयार है। इसे गरम गरम रोटी, रुमाली रोटी, नान या चावल के साथ सर्व कीजिए और एक बार इस तरह से मटन कोरमा बनाकर ज़रूर देखिए और कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए।